Hey guys, welcome back to my channel that GlamUp Queen. So guys, आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसा DIY फेस पैक जिसकी हेल्प से आप अपनी स्किन को वाइट एंड ब्राइटन बना सकते हैं, ग्लोइंग बना सकते हैं और स्पॉटलेस बना सकते हैं। ये पैक सांवली स्किन वालों के लिए बहुत ही ज़्यादा सूटेबल है, क्योंकि जिन लोगों को लगता है कि उनकी स्किन बहुत ज़्यादा सांवली होती जा रही है या फिर धूप की वजह से उनका जो स्किन का कॉम्प्लेक्शन है, टेक्सचर है, वो थोड़ा सा डल होता जा रहा है, तो ये पैक आप ज़रूर ट्राई कीजिए क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा नेचुरल और इफेक्टिव है। सांवली स्किन से आपकी स्किन, अगर आप चाहते हैं कि आपका गोरा निखार हो जाए, आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा ग्लोइंग, शाइनी और स्पॉटलेस होता है, तो ये रेमेडी आप ज़रूर ट्राई कीजिए क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा नेचुरल और इफेक्टिव है। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो के मैं इस रेमेडी को बनाना किस तरीके से है। इसको बनाने का तरीका बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको एक क्लीन बोल लेना है जिसमें आपको ऐड करना है ग्राम फ्लावर यानी बेसन। तो मैं यहाँ पर डेढ़ चम्मच बेसन ऐड कर रही हूँ। बेसन सांवली स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। अगर आप चाहते हैं कि आपके फेस पर शाइन आ जाए, ग्लो आ जाए, तो ये बहुत ही अच्छा इंग्रेडिएंट है। उसके बाद अगली चीज़ जो मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ वो है शुगर पाउडर। चीनी को पीसकर आप इजीली इसका शुगर पाउडर बना सकते हैं और शुगर पाउडर स्किन को डीपली क्लीन करेगा, स्किन को ग्लोइंग बनाएगा, स्किन को शाइनी बनाएगा और स्पॉटलेस बनाएगा। तो आप इसमें डेढ़ चम्मच शुगर पाउडर ऐड कर लीजिए। तो गाइस, उसके बाद अगली चीज़ जो मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ वो है टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी पाउडर। तो एक चौथाई चम्मच मैं इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ। हल्दी में एंटीसेप्टिक, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं जिससे स्किन वाइट एंड ब्राइटन होती है, ग्लोइंग होती है और स्पॉटलेस होती है। तो अब आप इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि सारी चीज़ें एक साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। उसके बाद एक स्मूथ क्रीमी सा पेस्ट बनाने के लिए मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ रॉ मिल्क यानी कच्चा दूध। मैं यहाँ पर पाँच चम्मच कच्चा दूध ले रही हूँ। आपको इसमें कच्चा दूध इतना ऐड करना है ताकि एक स्मूथ क्रीमी सा पेस्ट तैयार हो जाए जो आपके फेस पर अच्छे से अप्लाई हो सके। और कच्चा दूध स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। स्किन को सॉफ्ट स्मूथ बनाएगा, स्किन को डीपली क्लीन करेगा और सामने स्किन वालों की जो स्किन है वो बहुत ही ज़्यादा ग्लोइंग और शाइनी हो जाएगी। तो अब आपको इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि सारी चीज़ें एक साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। और आपको ध्यान रखना है कि इस पैक में कोई लम्स नहीं रहने चाहिए। बहुत ही स्मूथ क्रीमी सा पेस्ट तैयार हो जाना चाहिए जो आपके फेस पर इजीली अप्लाई हो सके। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया और अब मेरा DIY पैक एकदम रेडी हो चुका है। और आपको ध्यान रखना है कि आपको इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल इसी तरीके की रखनी है। अब बात करते हैं कि इसे यूज़ किस तरीके से करना है। यूज़ करने का तरीका बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। यूज़ करने से पहले अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लीजिए। उसके बाद आपको स्मूथली मसाज करने से इस तरीके से आपको मसाज करते हुए अपने फेस पर अच्छे से अप्लाई कर लेना है। और आपको बहुत ही स्मूथली मसाज करनी है, ज़ोर ज़ोर से अपने फेस को बिल्कुल नहीं रगड़ना है। स्मूथली मसाज करते हुए कम से कम एक से दो मिनट तक अच्छे से मसाज करें और उसके बाद कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसको ऐसे ही सूखने के लिए छोड़ दें और उसके बाद नॉर्मल वाटर से अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लीजिए। इसके पहले यूज़ से आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे गाइस, मैं आपको गारंटी देती हूँ, बहुत अच्छा पैक है ये। तो देखिए इस तरीके से, और मसाज करने से क्या होगा कि आपकी स्किन में जो डेड स्किन है वो रिमूव हो जाएगी और स्किन का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा, जिससे आपकी स्किन पर नेचुरल ग्लो आएगा।
तो 15 से 20 मिनट के लिए आपको ऐसे ही सूखने के लिए छोड़ देना है और उसके बाद नॉर्मल वाटर से अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लेना है। अगर आपकी स्किन में दाग धब्बे, झाइयाँ, पिगमेंटेशन है, टैनिंग की दिक्कत है तो ये सारी प्रॉब्लम्स भी दूर हो जाएगी और आपको वाइट एंड ब्राइटन और ग्लोइंग स्किन मिलेगी। तो मैंने अपने फेस पर अच्छे से अप्लाई कर लिया है और उसके बाद मैंने अपना नॉर्मल वाटर से अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लिया और आप देख सकते हैं कि मेरा फेस कितना ग्लोइंग और शाइनी हो गया है, बहुत ही ज़्यादा क्लियर नज़र आ रहा है। तो अगर आपकी भी सांवली स्किन है तो आप इस पैक को ज़रूर ट्राई कीजिए क्योंकि बहुत ही ज़्यादा नेचुरल और इफेक्टिव है। इससे आपकी स्किन की सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएगी और आपको वाइट एंड ब्राइटन और ग्लोइंग स्किन मिलेगी। अगर आपकी सांवली स्किन है, स्किन बहुत ज़्यादा डल फील कर रही है, स्किन पर कोई शाइन नहीं है, स्किन पर दाग धब्बे, झाइयाँ, पिगमेंटेशन है तो ये सारी प्रॉब्लम्स भी दूर हो जाएगी और आपको कुछ ही दिनों में वाइट एंड ब्राइटन और ग्लोइंग स्किन मिलेगी। इस पैक के बेस्ट रिजल्ट चाहिए तो वीक में कम से कम दो से तीन बार ज़रूर ट्राई करें, आपको इसके बेस्ट रिजल्ट्स मिलेंगे। तो गाइज़ ये थी मेरी डी आई वाई रेमेडी, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। मैं मिलूंगी आपको अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।